तो मूवी की स्टार्टिंग में हमें एमा नाम की एक लड़की को दिखाया जाता है। एमा का टॉम नाम के एक बंदे के साथ एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर चल रहा होता है, यानी एमा अपने हस्बैंड को चीट कर रही होती है, लेकिन इस बात का उसे काफी ज्यादा बुरा भी फील हो रहा होता है। तो एमा उसी रात को टॉम से अपना ब्रेकअप कर लेती है, क्योंकि अगले दिन उसकी और उसके हस्बैंड की इलेवेंथ मैरिज एनिवर्सरी थी और वो अपने हस्बैंड के साथ अपनी जिंदगी की एक नई शुरुआत करना चाहती थी, जहाँ टॉम भी अब दुखी होकर उससे कुछ भी नहीं कह पाता और एमा उससे माफी मांगकर यहाँ से चली जाती है। अब नेक्स्ट डे सुबह होने पर एमा अपने हस्बैंड के ऑफिस में आ जाती है, क्योंकि एनिवर्सरी पर उनका प्लान था कि वो लोग आज रात के डिनर पर कहीं बाहर जाएंगे। एमा जब ऑफिस में पहुंचती है तो वो टेबल पर एक शख्स की क्राइम फाइल को देखती है। दरअसल ये एक बॉबी नाम के बंदे की फाइल थी, जो कि 10 साल पहले चोरी के इरादे से एमा के घर में घुस आया था, जहां उसने एमा को मारने की कोशिश भी की थी, जिसमें एमा काफी ज्यादा घायल भी हो गई थी और अपने आप को बचाते हुए उसने बॉबी की एक आंख को फोड़ दिया था और तभी से ही बॉबी जेल में ही था। अभी एमा इस फाइल को देख ही रही होती है कि तभी यहाँ उसका हस्बैंड मार्क भी आ जाता है। तो वो अपने हस्बैंड से कहती है कि हमें अब इन पुरानी बातों को छोड़कर अपनी जिंदगी में आगे बढ़ना चाहिए, जिस पर मार्क भी सहमत होता है और ये दोनों यहाँ से जाने लगते हैं। जब ये लोग लिफ्ट में होते हैं तो वहाँ पर टॉम भी आ जाता है, जिसे देखकर एमा बहुत ज्यादा घबरा जाती है और यहाँ हमें पता चलता है कि टॉम मार्क का जूनियर होता है, जो कि ड्यूटी से घर ही जा रहा होता है। अब अगले सीन में मार्क और एमा डिनर करने के लिए एक रेस्टोरेंट में आ जाते हैं, जहाँ पर मार्क एमा को डायमंड का एक नेकलेस गिफ्ट करता है और खुद उसको पहना भी देता है। अब डिनर के बाद वो एमा को एक और सरप्राइज देना चाहता था, जिसके बाद वो एमा की आंखों पर एक काली पट्टी बांधता है और उसे एक खूबसूरत से लेक हाउस पर ले आता है, जहाँ पर मार्क ने घर को अच्छे से एक रोमांटिक वे में सजा रखा था, जिसको देखकर एमा बहुत खुश हो जाती है और एमा अब घर के अंदर आ जाती है, जहाँ पर उसकी और मार्क की काफी सारी पिक्चर्स को वो देखती है। वहाँ पर एक रोमांटिक सा म्यूजिक भी प्ले हो रहा था, जिस पर ये लोग डांस करने लगते हैं। अब मार्क एमा से कहता है, मैं जानता हूँ कि तुमने मेरी वजह से बहुत कुछ सहा है, लेकिन कल से अब हम नई शुरुआत करने वाले हैं और सब कुछ ठीक हो जाएगा। ये सुनकर एमा काफी ज्यादा खुश हो जाती है और रात को ये दोनों अच्छा टाइम स्पेंड करते हैं। मगर अब अगले दिन से ही एमा की जिंदगी बदलने वाली थी, क्योंकि अगली सुबह जब एमा उठती है तो वो अपने एक हाथ के साथ मार्क को बंधा पाती है, जो कि एमा को काफी अजीब लगता है। तो वो मार्क से इसकी वजह पूछने लगती है, मगर मार्क उससे कहता है कि अब हकीकत का सामना करो और इतना कहकर वो अपने आप को शूट कर लेता है, जिसके बाद एमा काफी ज्यादा शॉक्ड हो जाती है और उसको कुछ भी नहीं सूझता। अब वो अपने आप को उस चैन से आजाद करने की कोशिश करती है, पर वो नाकामयाब रहती है। एमा अब थक कर बैठ जाती है और वो लैंडलाइन से पुलिस को कॉल भी करने लगती है, लेकिन फोन भी डेड पड़ा हुआ था। अब वो उस चैन को गन से तोड़ने की कोशिश करती है, पर गन में सिर्फ एक ही गोली थी, जिससे मार्क ने खुद को खत्म कर लिया था। अब वो मार्क की बॉडी को घसीट कर घर में इधर उधर जाने लगती है, लेकिन उसे घर में ऐसी कोई भी चीज नहीं मिलती जिससे कि वो खुद को मार्क से अलग कर सके। एमा देखती है कि मार्क ने एक रूम में उसकी वेडिंग ड्रेस लटकाई हुई थी। एमा जब उस ड्रेस को उतारती है तो उसे उसके पीछे एक तिजोरी दिखती है। अब एमा उस वेडिंग ड्रेस पर मार्क को लेटाकर घसीटते हुए नीचे ले आती है। अब एमा अपने पर्स में अपना फोन देखने लगती है, मगर मार्क ने उसका फोन पानी से भरे जार में डाल दिया था। एमा फोन को ऑन करके देखती है, पर उसका फोन खराब हो चुका था। एमा को ढूंढने पर यहाँ कार की चाबी भी मिल जाती है, जिसके बाद एमा मार्क को घसीटते हुए कार तक पहुंच जाती है। पर जब वो कार स्टार्ट करती है तो कार स्टार्ट नहीं हो पाती, क्योंकि मार्क ने कार का सारा पेट्रोल निकाल दिया था। अब ये सब देखकर इतना तो पता चलता है कि मार्क ने सब कुछ पहले से ही प्लान कर रखा था। अब कार में एक रिकॉर्डिंग प्ले हो जाती है जो कि मार्क की थी, जिसमें मार्क कहता है कि एमा एक नाकामयाब फोटोग्राफर थी और वो आज जो कुछ भी है वो सिर्फ मार्क की वजह से।
मार्क रिकॉर्डिंग में ये भी कहता है कि वो एमा और टॉम के बारे में भी सब कुछ जान गया था, जो कि मार्क को बिल्कुल भी पसंद नहीं था। और वो अब मार्क की डेड बॉडी के साथ लटकी रहे और यही उसका एनिवर्सरी गिफ्ट है। अब एमा कार से निकलकर वॉशरूम में आ जाती है, जहाँ वो अपने फेस से मार्क का ब्लड साफ करती है। फिर वो उस रूम में जाती है जहाँ उसकी और मार्क की पिक्चर्स थी, और अब वहाँ पर मार्क ने टॉम और एमा की पिक्चर्स लगा दी होती है और वहाँ पर एक और रिकॉर्डर रखा हुआ होता है, जिसमें एमा की बॉबी के साथ हुई इंसिडेंट की स्टेटमेंट होती है, जिसको सुनकर एमा गुस्से में आकर उसको तोड़ देती है। मगर अब उसे घर के बाहर एक कार के आने की आवाज सुनाई देती है। वो शख्स कार से उतरकर दरवाजे को खटखटाने लगता है। जब एमा दरवाजे को खोलकर देखती है तो उसे बाहर टॉम खड़ा दिखता है। एमा उससे पूछने लगती है कि वो यहाँ पर क्या कर रहा है, तो टॉम उसे बताता है कि उसने ही मैसेज करके उसको यहाँ पर बुलाया है। लेकिन ये मैसेज एमा ने नहीं बल्कि मार्क ने टॉम को भेजा था। टॉम बताता है कि कल रात मार्क के ऑफिस में रेड हुई थी, जिससे उसके सारे इलीगल बिजनेस का पता चल गया और उन्होंने मार्क पर चार्ज लगा दिया क्योंकि उसने सबूतों के साथ छेड़छाड़ की थी। अब एमा कहने लगती है कि ये कमीना जानता था कि इसकी जिंदगी बर्बाद होने वाली है और इसीलिए इसने मेरे साथ ऐसा कर दिया। अब वो टॉम को पुलिस को कॉल करने को कहती है, मगर टॉम का फोन कार में ही रह गया था तो वो फोन लेने के लिए जाने लगता है। मगर अब ये दोनों देखते हैं कि एक और कार इनके घर की तरफ आ रही होती है, तो टॉम एमा को दरवाजा लॉक करने के लिए कह देता है और खुद घर के बाहर आकर खड़ा हो जाता है। अब कार के अंदर से एक आदमी बाहर आता है जिसका नाम जिमी होता है। जिमी टॉम से कहता है कि मार्क ने पाइप ठीक करने के लिए उसे यहाँ बुलाया है, लेकिन टॉम उसे समझाता है कि घर पर कोई नहीं है और टॉम उसे कुछ पैसे भी दे देता है। लेकिन जिमी अलग अलग बहाने बनाकर अंदर जाना चाहता है। तभी कार में से एक और आदमी बाहर निकलता है, जो कि कोई और नहीं बल्कि बॉबी था, जिसने एमा पर पहले भी हमला किया था। अब बॉबी बिना कुछ कहे टॉम को एक चाकू से मार डालता है और फिर घर के अंदर आ जाता है, जहां एमा अब बॉबी को देखकर छिप जाती है। इधर जिमी भी काफी डर जाता है और बॉबी उसको समझाते हुए कहता है कि हम बस डायमंड लेंगे और यहाँ से चले जाएंगे। अब एमा भी मार्क की लाश को घसीटते हुए एक कॉटेज में जाकर छिप जाती है, जहाँ पर उसे एक एंकर मिल जाता है, जिससे वो मार्क के हाथ को काटने लगती है। पर उससे हो रही आवाज को सुनते हुए जिमी वहाँ पर आ जाता है, पर एमा तब तक छिप चुकी थी और जिमी मार्क की लाश को देखकर चिल्लाते हुए यहाँ से भाग जाता है और बॉबी को यहाँ पर ले आता है। लेकिन बॉबी के यहाँ आने से पहले ही एमा ने मार्क के हाथ को काटकर खुद को आजाद कर लिया था और वो यहीं पर छिपी रहती है। बॉबी यहाँ एमा के पैरों के निशानों को भी देखता है और वो समझ जाता है कि एमा यहीं कहीं है, क्योंकि इतनी बर्फ में वो बिना जूतों के नहीं भाग सकती। और ये लोग वापस घर के अंदर आ जाते हैं और जिमी उस तिजोरी को देखकर बताता है कि इसको बिना पासवर्ड या फिंगरप्रिंट के नहीं खोला जा सकता, जिसके बाद वो भी जिमी को एक चाकू देकर एमा को ढूंढने को कहता है। उधर एमा भी अपनी वेडिंग ड्रेस को फाड़कर अपने पैरों से लपेटने लगती है ताकि वो बर्फ पर चल सके। अब एमा को एक पाइप नजर आता है जिसको वो खींचती है तो उसे पेट्रोल से भरा एक टैंक मिलता है, जिसको वो खिसकाते हुए कार तक ले आती है और कार में पेट्रोल भरने लगती है कि तभी बॉबी भी एमा को ढूंढते हुए यहाँ पर पहुंच जाता है। एमा तभी कार के नीचे छिप जाती है। अब बॉबी एक चाकू से कार के सारे टायर पंचर कर देता है। एमा यहाँ से निकलकर एक बेसमेंट में जाकर छिप जाती है, मगर थोड़ी ही देर बाद बॉबी भी यहाँ आ जाता है। अब एक वक्त पर एमा पकड़ी ही जाने वाली होती है, लेकिन वो कार की कीज का इस्तेमाल करके कार के अलार्म को बजा देती है और बॉबी और जिमी भागकर सीधे गैरेज में आ जाते हैं, जहां उन्हें कोई भी नहीं मिलता। और ये दोनों समझ जाते हैं कि एमा अभी भी घर में ही है, जिसके बाद ये दोनों अलग अलग होकर उसको ढूंढने लगते हैं।
एमा किसी तरह घर के स्टोर रूम में पहुंच जाती है, जहां बहुत चालाकी से उसने एक रोलिंग चेयर पर एक गोल्फ केस रखा होता है और उस पर कपड़ा डाल देती है। बॉबी को लगता है कि शायद यहाँ पर एमा है, पर उसे वहाँ पर एमा नहीं मिलती। अब तभी एमा दूसरी तरफ से निकलकर बाहर आती है और बॉबी पर गोल्फ स्टिक से हमला करके उसे नीचे गिरा देती है, जिससे बॉबी वहीं पर बेहोश हो जाता है। अब एमा जिमी को भी एक कमरे में बंद कर देती है और वो भागकर टॉम की कार के पास पहुंच जाती है, मगर बॉबी भी तब तक होश में आ चुका होता है और वो एमा को पकड़ लेता है और बॉबी एमा के मुंह पर लात मारकर उसे बेहोश कर देता है। अब एमा को होश आता है तो वो देखती है कि उन लोगों ने फिर से मार्क की लाश के साथ उसके हाथ को बांध दिया है और ये उस तिजोरी को भी एमा के पास तक ले आते हैं, जिसको देखकर एमा कहती है कि उसे इसका पासवर्ड नहीं पता। इस पर बॉबी कहता है कि वो जानता है। ये वो दिन है जब मार्क और एमा पहली बार मिले थे। अब एमा उससे कहती है कि वो ये कभी नहीं बताएगी क्योंकि बाद में बॉबी उसको मार ही देगा। अब एमा के मना करने पर बॉबी उसका पैर काटने लगता है, मगर जिमी ऐसा कुछ भी नहीं चाहता था तो वो बॉबी को रोकने लगता है, मगर बॉबी उसको धक्का देकर नीचे गिरा देता है, जिसके बाद जिमी को एक गन दिखाई देती है तो वो उस गन को बॉबी पर तान लेता है और बॉबी को एमा से दूर हटने को कहता है। अब एमा कहती है कि वो पासवर्ड बता देगी अगर उसके हाथ को खोल दिया जाए, तो जिमी चैन से उसके हाथ को खोल देता है, जिसके बाद एमा बॉबी को पासवर्ड बता देती है। अब बॉबी तिजोरी को खोलकर देखता है तो उसे उसमें एक बड़ा सा नाइफ मिलता है जिस पर लिखा हुआ होता है the diamond you seek lie close to her heart, यानी आप जो हीरा चाहते हैं वो उसके दिल के करीब है। तो एमा अपने गले में पड़े नेकलेस के बारे में बताने लगती है जो कि मार्क ने उन्हीं डायमंड से बनवाया था जिसको ये लोग ढूंढ रहे थे। एमा इन्हें बताती कि उसने इस नेकलेस को अपने गले से निकालने के लिए काफी कोशिश की है पर ये नेकलेस नहीं निकला। तो जिमी एक कटर द्वारा उस नेकलेस को काटने लगता है पर वो नेकलेस नहीं कटता। अब इतने में ही बॉबी जिमी से गन छीन लेता है और एमा को मारने लगता है, लेकिन गन में गोलियां नहीं थी तो वो चाकू से एमा का गला काटने लगता है, मगर जिमी फिर से बॉबी को रोकते हुए पीछे से आकर पकड़ लेता है। अब बॉबी जिमी को एक दीवार की तरफ मारता है जिससे जिमी के सर में एक हुक धंस जाता है और जिमी वहीं पर ही मर जाता है। ये देखकर बॉबी बौखला जाता है और वो इसके लिए एमा की गलती मानता है, जिसके बाद वो एमा को पकड़कर उसकी टांग में चाकू घुसा देता है। अब एमा के हाथ में कटर आ जाता है और वो बॉबी के सर पर तेजी से उसको मार देती है, जिससे बॉबी वहीं पर गिर जाता है। अब एमा बॉबी को मार्क की लाश के साथ बांधकर यहाँ से भागने लगती है, मगर बॉबी भी मार्क की लाश को घसीटते हुए एमा के पीछे आने लगता है और सीढ़ियों से नीचे गिर जाता है। अब एमा जैसे तैसे करके कार तक पहुंच जाती है, मगर बॉबी फिर से कार के सामने आकर खड़ा हो जाता है। अब एमा कार से उसको एक जोरदार टक्कर मारती है और उस टक्कर में बॉबी को ज्यादा चोट नहीं आती। अब एमा भी अपने आप को बचाते हुए कार को रोकती है, मगर कार फिसलते हुए बुढ़ाऊ से टकरा जाती है। बॉबी फिर से एमा को मारने के लिए कार की तरफ बढ़ता है, मगर एमा कार से निकलकर जमीन पर रेंगते हुए बॉबी से बचने की कोशिश करती है, मगर बॉबी मार्क की लाश घसीटते हुए एमा के पास तक पहुंच जाता है और उसे पकड़ लेता है, मगर एमा भी बॉबी से चाकू को छीनकर उसके सीने में घुसा देती है। अब अचानक से ही यहाँ पर जमी हुई बर्फ टूट जाती है और मार्क की लाश पानी में जाने लगती है। अब क्योंकि मार्क और बॉबी एक साथ बंधे हुए थे तो बॉबी भी उसके साथ ही पानी में जाने लगता है और वो जाते जाते अपने साथ एमा को भी पानी में खींच लेता है। इसके बाद ये सब पानी में डूबने लगते हैं। एमा बॉबी से छूटने की बहुत कोशिश करती है पर बॉबी उसे नहीं छोड़ता, जिसके बाद एमा उसके सीने से चाकू को निकालकर उसकी आंख में घुसा देती है।
अब बॉबी एमा को छोड़ देता है और एमा तैरते हुए ऊपर आ जाती है, पर वो अब भी बर्फ की परत के अंदर ही थी और काफी ज्यादा कोशिश करने के बाद वो बर्फ की परत को चाकू से तोड़ पाती है और बाहर आ जाती है। और अब वो अपनी उंगली से रिंग को निकालकर पानी में फेंक देती है। हम यहाँ पुलिस की सायरन की आवाज को भी सुनते हैं और जिसके बाद एमा भी बेहोश हो जाती है और यहीं पर इस मूवी की स्टोरी खत्म हो जाती है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी एक्सप्लेनेशन पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर देना और ऐसे ही एक्सप्लेनेशन के लिए हमारे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लेना। So thanks for watching guys.